अजदी इस वीडियो दिविच आप सब टीदा वेलकम करदा है और आज़ आप अगला Alphabet जड़ा करना है एस वीडियो दिविच इस वीडियो दिविच शुरू कर दें एन लास्ट वीडियो दे विच जड़ा आपां अखीरते M वार्ड कीता सी ए होन एन ड्रा कार रहे हैं आपां बड़ा सिंपल यह है तुसी देख सकते हैं किस तरह पॉइंट मिला की और एन जड़ा है वो ड्रा हो रहे है एह है एन अग्राशा बद है ओ ओ दे लाई अपां जड़े कॉर्णर ने उसारे गोल कर लाँगे जड़े आउटर कॉर्णर ने उन्नानों भी गोल करांगे और जड़े इन्नर एक सेंटिमेटर दे पॉइंट बनांगे उन्नानों भी गोल कर लाँगे और बाकी स्केल देना अल जड़ियां लाइना ने वह अपन मिला दे मांगे ओ शेप जिड़ा हो त्यार हो गया है अगला है P उसे तरह लेफ्ट साइड ते सिद्धी लाइन खिच के क्योंकि फर्स सेकंड और थर्ड सेंटिमेटर वाले पॉइंट्स दे विच पी दा राइट वाला पॉर्शन ड्रा होएगा दोनों साइड गोल करके और इंटर्नल जड़ा किनारे वह भी गोल करके लाइना नों मिला दियांगे ए पी ड्रा हो गया और जड़ा क्यों है और नों ड्रा कर वासते हैं पर जिमें और ड्रा कीता सी आद देख लो ते आंदे नाल जस तरह में पॉइंट लगाएने क्यों दा जड़ा निचे वाला पॉर्शन है और उस तरह ड्रा करना है जड़ा फूर्थ सेंटर वाला और राइट वाला जड़ा बाक्स है उस दे सेंटर वेच पॉइंट लगाके यसे तरह निचे वाली सेंटर वाली पॉइंट लगाके उन्हाने मिला दियना है तो यह क्यों ड्रा हो गया थोड़ा जाए तयार नल देखके लेकिन एड़ा मुश्कल नहीं है असानी नल समझा जा सकता है उस तो बाद आपके उतो बाद आर जवें पी ड्रा की तीसी बस उस दे निचे तुसी पॉइंट देख लेने अभी किस तरह स्केल रखे है और केड़े पॉइंट नो केड़ एस जड़ा है वह भी बड़ा असान है बस त्यार नल देखो कि इस तरह पॉइंट जड़े नो मुलाए गए ने और अगर त्यार नल देखो गे ता कुछ भी मुश्कल फिर नहीं है क्योंकि एस दे विच उपर सेंटर विच और निच्चे वाले तिन्नों पासे जड़े एक सेंटीमेटर से लाइन्स जड़ी है और राहून गी है साइड़ा अपना गूल कर देआंगे जिड़ा निच्चे वाला राइट साइड वाला कॉर्नेर वी गोल हो जाएगा यसदा और इसे तरह उपर वाला लेफ्ट राइट तो निच्चे वाले भी लेफ्ट राइट तो निच्चे वाले भी लेफ्ट राइट तो निच्चे वाले लेफ्ट राइट तो थोड़ा आपा स्केर दे विच भी इन ड्रा कर सकते हैं लेकिन गुलाई वे थोड़ा अच्छा लग दे थोड़ा लाइनिंग तुसी ते आनल करना मैं क्योंकि वीडियो लंबी नहोजेस करके बहुत ज्यादा गुलाई शेप नहीं दे पा रहे हैं और तुसी इस चीदी शेप जड़ है वे ड्रा करना है और अगए है यू यू उपरों खुला होएगा सेंटर चो और क्योंकि निच्छे गुलाई दे वे चाहेगा तो जिम्हें आपा ओ ड्रा की तासी निच्छे तोसे तरह इनर बाक्स जड़ाओ भी गुलाई चाह जाएगा और आउटर बाला भी और बाकी लाईना स्केल देना लसे दियां मिला दियांगे इस तरह जड़ा है यू और ड्रा हो गया है अगए वी बस लाईना नो ही मिलाना है स्केल देना लेज़ने वेच कि दरे कोई गुलाई दी शेप नहीं आएगी बस पॉइंट्स जरूर तुस्षी त्यान रखने ने जैस तरह मैं तेन पंच दे बॉक्स देविच स्केल रख रहे हैं जिस पॉइंट ते और उस तो फिर किस पॉइंट तक लाईन जड़ी और ड्रा हो रही है एन ना त्यान रखके ये ड्रा किते जा सकते ने और वी तो बाद जड़ा ड्रा करांगे ड्रा करांगे ड्रा जड़ा है वी चार बाई पंच बॉक्स देविच ड्रा होएगा लेकिन एंदा सिर्फ फरक है नहीं है कि जड़ा एम सीओ भी आपन चार बाई पंच च कीता सी लेकिन उपरों क्योंकि यो सिद्धिया लाईना साइड वाली हैं किचियां सी एंदे विच आपन हाफ सेंटिमेटर अंदर नू निच्चे वाले पासों रखांगे और फिर सेंटरल पॉइंट्स जड़े ने उन रा करांगे वह सिर्फ देखन वाली और सिखन वाली चीज है कि स्केल किस पॉइंट ते रखके किस पॉइंट तक उसनों मिलाया जा रहे है लाईन नू और फिर उसनों अपन आउट लाइनिंग दे देनी है ता इस तरह डवल यू जड़ा है वो बंड जाएगा विछले जड़ी लाइन्स एक्सटर्न यो नो अपर आप कर देंगे अगला एक्स ए भी त्यान ना देख देना है ना सिर्फ आपना कॉर्नर्स नू पॉइंट्स नू जड़ा है उस केल देना रा करना है एक पॉइंट तो दूसरे पॉइंट ते कर लाइना जड़ी यान्यो ड्रा कर देनी यान्य ता इस तरह एक्स जड़ा है वो बड़ी ही असानी देना बड़ा ही सौखा जड़ा है वो ड्रा हो जंद है इस तरह X जड़ा है वो ड्रा हो गया और अगला जड़ा शबद है वो है Y बिल्कुल X दी तरह ही ए लाइना ड्रा होन गया सिर्फ निचे वाला जड़ा एक साइड राइट साइड निचे वाली जड़ी X दी यह वापर ड्रा नहीं करनी बाकी उस से तरह ही Y दी शेप जड़ी हो त्यार हो जाएगी इस तरह ए जड़ा Y हो त्यार हो गया उन जो है ए इंगलिश अल्फाबेट जड़ा लास्ट है जड़ जड़े निचे वालीया लाइना जड़ीया ने जड़ दीया वो सिद्धे सिद्धे तिन भाई एक पॉर्शन दे विच आ जानगी है वसे एंदे इस थोड़ा जड़ा जड़े आनल देखन वाली गाला है कि जड़ा जड़े ए जड़ी सेंटर वाली लाइन हो किस तो किस पॉइंट तक मुलाई जा रही है तो सिर्फ ए नहीं देखना है इस तरह जड़ ड़ा हो गया तो अमीन करदा तुसी सारे ने बड़ी अच्छी तरह सिख लिया होएगा